हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे इस न्यू kabootar टिप्स चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, अगर आप kabootar पालने की शुरुआत करना चाहते हैं तो आप बिल्कुल कीजिए। दोस्तों, आज मैं बताने वाला हूं कि kabootar palne k कितने फ़ायदे होते हैं। दोस्तों, अगर आप kabootar पालना चाहते हैं तो आप पालिए, और अगर आपके घर में kabootar खुद आकर घोंसले लगाते हैं तो यह सबसे बड़ी शुभ की घड़ी होती है। कहने का मतलब है कि kabootar आपके घर में घोंसले लगाते हैं तो आपको फ़ायदा ही फ़ायदा होता है। दोस्तों, kabootar के बहुत सारे फ़ायदे हैं। दोस्तों दोस्तों आज मैं kabootar के पांच फ़ायदे बताने वाला हूं दोस्तों। तो दोस्तों वीडियो लास्ट तक देखिए। दोस्तों, kabootar के पहला फ़ायदा यह है कि अगर आप तनाव में ज़िंदगी जी रहे हैं या आप हमेशा तनाव भरी महसूस कर रहे हैं तो दोस्तों यह kabootar पालने से आपके तनाव बिल्कुल छू मंतर हो जाएगा दोस्तों, और आपका तनाव भी मुक्त हो जाएंगे। नंबर दो फ़ायदा दोस्तों, आप हर एक हर शुक्रवार को आप kabootar को उसका दाना दें। अपने घर में जो kabootar पाले हैं उसको दाना दें, या फिर kabootar नहीं पाले हैं तो आप किसी और के kabootar को दाना दीजिए दोस्तों, इससे आपको मन को शांति मिलेगा। नंबर दो, अगर आप कर्जे में हैं तो आप kabootar को हमेशा दाना दीजिए, आपका कर्ज बहुत जल्द ही ख़त्म हो जाएगा। नंबर अगला पॉइंट दोस्तों, अगला पॉइंट यह है कि आप kabootar को दाना देते हैं तो आपको जो भी काम है वह काम सफल हो जाता है। दोस्तों, कहा जाता है कि अगर आपको पैरालिसिस का बीमारी है तो kabootar के पंख का हवा लगने से आपके पैरालाइज धीरे धीरे ठीक होने लगते हैं।
दोस्तों, यह बात हम नहीं कह रहे हैं, बहुत लोगों से मैंने यह बात सुना है, इसलिए मैंने आपको यह बात बताई दोस्तों। और कहा जाता है कि kabootar के पंख का हवा लगने से इंसान स्वस्थ रहता है। तो दोस्तों, आप kabootar palne की मन में आस लगाए हैं तो आप बिल्कुल kabootar पाल सकते हैं। दोस्तों, इसके बहुत सारे फ़ायदे मैंने आपको बता दिए हैं। दोस्तों, अगर आपको कोई भी मन में सवाल है तो आप कमेंट में ज़रूर पूछिए दोस्तों, मैं उसका जवाब ज़रूर दूंगा दोस्तों। दोस्तों, अगर कोई कहता है कि घर में kabootar नहीं पालने चाहिए, दोस्तों आप kabootar पालिए, बेफिक्र होकर पालिए दोस्तों, किसी के बात मत सुनिए, क्योंकि इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं दोस्तों। डॉक्टर भी कहते हैं कि kabootar अगर इंसान तनावपूर्ण जीवन जी रहा है तो वह सप्ताह में शुक्रवार या कोई भी दिन हो, आप दाना डालिए, आपका मन का जो तनाव है वह तनाव घट जाता है। तो दोस्तों, वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए दोस्तों। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। Thank you दोस्तों।